हाय गाइस, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel passport stories by Harish. तो इस आज बात करने वाला स्टूडेंट वीज़ा, बायोमेट्रिक्स और WORK PERMIT वालों के बारे में। तो आपको बन रहा है वीडियो में एंड तक, बिना टाइम को वेस्ट किए हम टेक ऑफ करते हैं। गाइस, स्वागत है आप लोगों का आज की इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है आप जहां भी होंगे, जैसे भी होंगे, सेफ होंगे। तो गाइस, कितना डिफ़िकल्ट रहा है ये साल हम सबके लिए। जैसा कि हम बात करें, काफ़ी लोग अभी तक बायोमेट्रिक्स और, अ, वीज़ा स्टैंपिंग का वेट कर रहे हैं। तो गाइस, अ, अभी एक और प्रॉब्लम ये सामने आई है कि कई लोगों के पास पेमेंट का लिंक नहीं आ रहा। तो गाइस, जिनके पास लिंक आना है उनकी तादाद बहुत सारी है, बहुत सारे एप्लीकेंट्स अभी वेट कर रहे हैं और सबको वो एक साथ पेमेंट लिंक नहीं भेज पा रहे। तो आपको इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, पेमेंट लिंक आज नहीं तो कल आपके पास आ जाएगा। आप बस वेट कीजिए और waiting is only the solution of this problem. तो आपको सिर्फ वेट करना है और पेमेंट लिंक का इंतजार करना है, पैनिक नहीं होना। इसके अलावा गाइस, सेकंड जो सबसे बड़ा क्वेश्चन यहाँ सामने आता है, ओपन वर्क, WORK PERMIT जिन्होंने अप्लाई किया है WORK PERMIT के लिए, जिन्होंने अप्लाई किया विजिटर वीज़ा के लिए, वो काफ़ी क्वेश्चन करके पूछ रहे हैं कि क्या हम बाहर से बायोमेट्रिक करवा सकते हैं, उससे कोई बैड इम्पैक्ट थोड़ी पड़ेगा। तो गाइस, कनाडा के जो IMMIGRATION डिपार्टमेंट है उन्होंने खुद ने ये स्टेटमेंट दिया था कि आप किसी भी कोने से बायोमेट्रिक्स करा सकते हैं, उससे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है और आपकी हिस्ट्री पे भी कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा उस चीज़ से। तो गाइस, इसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि देखिए गाइस, अगर आप किसी और कंट्री में जाके बायोमेट्रिक करवाते हैं, दुबई में या नेपाल में कहीं भी आप जाते हैं, तो आपके जो एक्सपेंसेस होने वाले हैं वो काफ़ी होने वाले हैं। कोविड नाइन्टीन के कारण जो फ़्लाइट्स की रेट हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। तो अगर आप उन एक्सपेंसेस को अफोर्ड कर सकते हैं तो आप बिल्कुल जाके करवाइए बायोमेट्रिक्स। मैं मतलब कोई भी नहीं चाहेगा कि उनकी फ़ाइल पूरी होने में टाइम लगे या उनकी वीज़ा स्टैंपिंग में टाइम लगे, तो आप बिल्कुल जाइए, आप कराइए। अगेन एक ही शर्त है, अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो। दुबई का खर्चा ज़्यादा आएगा नेपाल से, लेकिन वही बात है कि टोटल यहाँ एक्सपेंसेस की बात ही आएगी, तो आप बिल्कुल करा सकते हैं। उससे आपकी ट्रैवल हिस्ट्री, आपके ट्रैवल में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसके अलावा गाइस बात करें अभी स्टूडेंट्स के पास जो मेन प्रॉब्लम आ रही है यहाँ पे, वो ये आ रही है कि बायोमेट्रिक्स की रिक्वेस्ट नहीं आ रही, बायोमेट्रिक्स की ईमेल नहीं आ रही। तो जैसे कि लास्ट इन्होंने जो ट्वीट किया था कनाडा हाई कमीशन जो इंडिया के अंदर है, कनाडा इन इंडिया के ऑफिशियल हैंडल ट्विटर पे उन्होंने एक ये ट्वीट किया था कि मतलब जनवरी तक भी हम सारे स्टूडेंट्स जो जैन इनटेक के हैं उनकी उनके बायोमेट्रिक्स हम नहीं करा पाएंगे, क्योंकि हमारे पास रिक्वेस्ट बहुत ज़्यादा हैं और टाइम स्लॉट्स और वैक सेंटर में जो भीड़ पड़ रही है उसके कारण सारे स्टूडेंट्स का बायोमेट्रिक्स जनवरी के अंदर नहीं हो पाएगा। तो उस वजह से कई स्टूडेंट्स ट्रैवल नहीं कर पाएंगे कनाडा। तो आप ऑनलाइन स्टडी को ही ऑप्ट कीजिए। तो गाइस, ऑनलाइन स्टडी को ऑप्ट करना एक सॉल्यूशन ही कह लीजिए इस प्रॉब्लम, क्योंकि गाइस अभी अगर आपके बायोमेट्रिक्स हो गए हैं, मान लीजिए आपके बायोमेट्रिक्स होते हैं इकतीस दिसंबर को या एक जनवरी को, दो जनवरी को, तो अभी भी आपका पासपोर्ट स्टैंप होने में लगेंगे करीबन एक से डेढ़ महीना, करीबन चालीस दिन का टाइम और लगेगा। तो गाइस इससे बेटर है आप, आप अपनी पढ़ाई ख़राब ना करें। अगर आपकी यूनिवर्सिटी डी एल आई अगर ऑफर करती है आपको ऑनलाइन स्टडीज़, तो आप ऑनलाइन स्टडीज़ कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस बात करें बायोमेट्रिक्स की, तो बायोमेट्रिक्स की रिक्वेस्ट वो स्लॉट्स के अकॉर्डिंग सबको भेज रहे हैं। इसके अलावा गाइस एक और क्वेश्चन यहाँ सामने आता है बायोमेट्रिक्स अपॉइंटमेंट रीशेड्यूल करने का। तो गाइस रीशेड्यूलिंग का अभी तक उन्होंने कोई भी प्रोसेस नहीं बताया है। फिर भी अगर आपका कोई ऐसा कंसर्न है तो आप उनकी मेल आईडी पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। फिर भी अभी तक इन इस केस में रीशेड्यूलिंग पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो फ्रेश फाइल्स हैं उनको ही वो टाइम नहीं दे पा रहे, तो रीशेड्यूलिंग तो अभी कहाँ से होगी। तो जब तक ये कोविड नाइन्टीन वाला सीन जो पेंडिंग फाइल्स है वो कंप्लीट नहीं हुआ, तब तक रीशेड्यूलिंग का कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट जब तक वो नहीं दे देते तब तक कोई यहाँ रीशेड्यूलिंग का मैं आपको नहीं दे सकता। तो गाइस यही है कि फाइल्स काफ़ी अटकी हुई हैं, इस वजह से rescheduling the appointment is not possible. तो गाइस ये कुछ क्वेरीज एफ ए क्यू जो हमारे जनरेट होते हैं कमेंट सेक्शन में, वो मैंने आपको बताया आज। तो गाइस ये आ, कुछ छोटी सी वीडियो थी आज की। अगर और भी कोई क्वेश्चंस हो आपके मेन मेन जो क्वेश्चंस थे ओपन WORK PERMIT से रिगार्डिंग था, इसके अलावा बायोमेट्रिक से रिगार्डिंग था, पेमेंट लिंक से रिगार्डिंग था और अपॉइंटमेंट है उसको रीशेड्यूलिंग के रिगार्डिंग था, तो उन सबके आंसर मैंने दे दिए हैं। अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चंस हो या क्वेरी हो तो आप उनकी वी एफ एस की हेल्पलाइन जो है नंबर है, इसके अलावा मेल आईडी है, आप अपना मेल कर सकते हैं, वहाँ पे अपना कंसर्न जनरेट कर सकते हैं। इसके अलावा मेरे कमेंट सेक्शन में भी आप पूछ सकते हैं। तो गाइस ये था आज का वीडियो, ये ट्वेंटी ट्वेंटी का लास्ट वीडियो है। मुझे उम्मीद है आपका दो हज़ार इक्कीस बेहतर रहे। तो गाइस आपको लाइक करना है, इस वीडियो को शेयर करना है और सब्सक्राइब जरूर करना है हमारे चैनल, क्योंकि हमें मिलता है मोटिवेशन और आपको मिलते रहेंगे रियल टाइम नोटिफिकेशन। हम मिलेंगे एक ऐसे ही किसी अगले वीडियो में दो हज़ार इक्कीस में। तब तक के लिए बाय बाय।